सारण जिला के परसा थाना क्षेत्र के एक युवक की मौत हैदराबाद स्थित सिकंदराबाद में कबाड़ फैक्ट्री में आग लगने से हो गई, जबकि सहोदर भाई झुलसकर हॉस्पिटल में जीवन और मौत से जूझ रहा है। घटना की सूचना मिलते ही परिजनों में कोहराम मच गया और परिजन के रुदन करुदन से पूरा माहौल गमगीन हो गया। मृतक परसा थाना क्षेत्र के आजमपुर गांव निवासी राजकुशुन राजकुशुन राम का 22 वर्षीय अविवाहित पुत्र राजेश कुमार बताया गया है, जबकि उसका सहोदर भाई 19 वर्षीय प्रेम कुमार हैदराबाद हॉस्पिटल में एडमिट है, जहां उसका इलाज चल रहा है। मृतक राजेश के पिता ने बताया कि बीते 20 दिन पहले राजेश और प्रेम हैदराबाद कमाने निकले थे और मंगलवार की रात राजेश ने अपने चचेरे भाई मनीष से फोन पर करीब आधे घंटे तक बातचीत की थी और अपना कबाड़ फैक्ट्री के ऊपर प्रतिदिन की भांति सोने चला गया और जहां कबाड़ फैक्ट्री में विद्युत शॉर्ट सर्किट होने के कारण आग लग गई, जिसमें राजेश के जिंदा जलने से मौत हो गई, जबकि प्रेम बुरी तरह झुलस गया। हालांकि इस घटना में कुल 11 लोगों की जिंदा जलने की सूचना मिल रही है।
हाँ क्या हुआ था उनको?
जी कुछ नहीं हुआ था।
हम्म,
काम कर रहे थे फैक्ट्री में।
हम्म।
काम कर रहे थे फैक्ट्री में। अब का कैसे दुर्घटना हुआ है हमको सवेरे माने हमको पता आया है फ़ोन आया है भतीजा फ़ोन किया है तो।
वहाँ से भतीजा फोन किया था?
जी।
अच्छा कब फोन किया था?
वो फ़ोन किया था आठ बजे सवेरे।
आठ बजे। क्या सूचना मिली है?
सूचना यही मिला है जब उसका एक राजेश जो है सो फेल है जल गया है पूरा।
हाँ।
और एक प्रेम जो है उसका भी बाह जल गया है देह जल गया है तो हॉस्पिटलाइज है।
माने राजेश कुमार की मौत हो चुकी है और अब प्रेम प्रेम कुमार का इलाज चल रहा है।
जी अब प्रेम का जी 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 हमारा चार लड़का था।
दोनों पुत्र आप ही के हैं। कई गो लड़का लोग है आपको? हम्म।
तो सबसे बड़े दोनों वही था।
अच्छा दोनों ही बड़ा ही है।
बड़े ही था एक लड़की के राजेश था जी।
बड़ा कौन था इसमें राजेश? अच्छा अच्छा प्रेम कुमार का इलाज चल रहा है।
जी
वो भी वो कहाँ पर इलाज चल रहा है? वहीं पे?
जी वहीं गांधी कौन हॉस्पिटल है? गांधी
गांधीनगर में।
जी
अच्छा गांधीनगर में इलाज चल रहा है उनका।
जी
और यहाँ और कौन कौन रहते हैं आपके? और भी रहते हैं लोग घर के लोग?
जी
वो फैक्ट्री में ना रहलन सर दूसरा में रहलन।
अच्छा कौन सा फैक्ट्री था ये?
ये सर फैक्ट्री अब हमको भी पता नहीं है जैसे कबाड़ी वाला जैसे लोहा टीना वाला।
हाँ हाँ कबाड़ कबाड़ का फैक्ट्री है कबाड़ का, का फैक्ट्री है वो तो मालूम है।
जी जी वही में लोडिंग और लोडिंग वो लोग कर रहे थे लोगों सब।
अच्छा अच्छा। लोडिंग व अनलोडिंग का काम करता था। कितनी पहले गया था ये?
जी अभी तो बीस पच्चीस दिन गया हुआ था।
अच्छा बीस दिन पहले गया था।
लड़की के दिन उन उतरवा कर शादी ब्याह कर।
हम्म।
आज छठा महीना में था वो सब दिन ठेकान उतरवा कर।
छठा महीना इसी छठा महीना में शादी है।
जी जी और उसका
हम्म, बीस दिन पहले मैंने यहाँ से गया था। दोनों भाई के साथ थे?
जी जी
दोनों भाई कमाने के उद्देश्य से वहाँ गए थे ना।
जी।
हम्म, अभी
शादी हो गई है उन दोनों आदमी का?
जी नहीं जी।
अभी दोनों अविवाहित हैं। अभी कि- कितना लड़का संतान है आपको?
अब जी हमारा साथ था।
और सात अ, में कितना लड़का है लोग?
चार।
चार लड़का और लड़की?
तीन तीन।
तीन लड़की है। आप क्या करते हैं?
जी हम क्या करें यही रोजी मजदूरी करते हैं।
और खेती बाड़ी। हम्म।
उनसे बात कब हुई थी?
जी
कल रात में बात हुई थी?
जी हमसे तो उनसे बात नहीं हुआ है लेकिन बगल में हमारा भतीजा से बात हुआ वो लड़कवा से रात में बात किया था।
अच्छा गाँव क्या नाम है लड़का का?
क्या बताया?
भतीजा है का उसका मनीष नाम है।
हम्म, चचेरे भाई से बात की है।
जी।
क्या सूचना मिली बात?
Report P24 news.